Hello friends, Java programming के लेक्चर नंबर 27 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग <clears throat> जावा के यूटिलिटी पैकेज की बात करते हैं। यूटिलिटी पैकेज का मतलब क्या है? देखिए, <clears throat> जनरली हम लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम बनाते हैं तो क्लास बनाते हैं। क्लास एक तरह से यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। अकॉर्डिंग टू आवर रिक्वायरमेंट हम डेटा टाइप बनाते हैं और उसको फिर अपने अपने <coughs> ऑब्जेक्ट के थ्रू कलेक्ट करते हैं। कलेक्शन की बात होती है। ज़रा सा विचार कीजिए कि जावा न ना बल्कि स्टैंड अलोन पैक पैकेज की तरह काम करता है, तो इंटरनेशनल एक ब्रांड है, इंटरनेशनल प्रोग्रामिंग होती है, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रोग्राम बनाए जाते हैं, इंडिविजुअल के लिए भी बनते हैं, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी प्रोग्राम बनाए जाते हैं, अलग-अलग डिवाइस के लिए बनाए जाते हैं। इवन इफ़ आज के डेट में अगर आप कहें तो मल्टी प्लेटफॉर्म पर जावा का एप्लीकेशन रन करता है। तो स्वाभाविक है कि जावा में कुछ ना कुछ स्केलेटन प्रोग्राम ऐसे होंगे यूटिलिटी प्रोग्राम के तौर पर जिनका आप सीधे-सीधे इस्तेमाल कर सकें। जैसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि बहुत सारे रेडीमेड आइटम, रेडीमेड आइटम क्या है? ऑलरेडी बना है, वो आपके लिए नहीं बना है, लेकिन बने बनाए हैं, अगर आपके रिक्वायरमेंट में फिट होता है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरह से यूटिलिटी पैकेज का मतलब होता है, यूटिलिटी क्लास का मतलब होता है कि जिस क्लास की आपको ज़रूरत है इन जनरल, जो बन, आप बनाना चाह रहे हैं, आप पहले देखिए तो कि जावा में कहीं उसका स्केलेटन तैयार तो नहीं है, स्केलेटन बना हुआ तो नहीं है, आप उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे यूटिलिटी क्लासेज ऑलरेडी क्लासेज और इंटरफेस जावा के पास उपलब्ध हैं और वो एक सिंगल पैकेज में है जिसको बोलते हैं Java dot U T I L package. तो Java dot U T I L package जो है ये तमाम तरह के यूटिलिटी क्लासेज और यूटिलिटी इंटरफेस ये दोनों का कलेक्शन है और ये बड़ा हेल्पफुल है। इसकी के सहयोग से आपको हर काम के लिए अलग-अलग क्लास बनाने की ज़रूरत नहीं है। पहले से बने हुए क्लास को आप सिर्फ एक्सेस कर लें, यूज कर लें, रीयूज कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके अपने का, काम के अनुरूप बना सकते हैं। तो कुछ यही बेसिक कॉन्सेप्ट है यूटिलिटी प्रोग्राम का और यूटिलिटी पैकेज इसी के लिए बनाया गया है। तो यूटिलिटी पैकेज में एक्चुअली देखिए होता क्या है कि it contains ADT classes, abstract data type classes, abstract data type based जितने भी क्लासेस हैं वो सारे इसमें बनाए जाते हैं और इसके साथ साथ 13 डिफरेंट इंटरफेसेस भी उपलब्ध हैं, उस इंटरफेस का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आप जानते हैं कि जावा में क्लास और इंटरफेस दोनों का कलेक्शन है, तो यहाँ पर दोनों ही तरह के क्लास और इंटरफेस उपलब्ध है।
अब सबसे पहले देखें कि इसमें मेन क्लास क्या क्या होता है। तो कॉन्क्रीट इम्प्लीमेंटेशन जैसे array list, hash map, hash set, hash table, link list, stack, vector, ये सब वो डेटा टाइप हैं, वो इम्प्लीमेंटेशन है जो डेटा के प्रोग्रामिंग में, डेटा मैनिपुलेशन में आपको ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि हम जानते हैं डेटा स्ट्रक्चर हम समझते हैं, अलग-अलग स्ट्रक्चर के डेटा उपलब्ध हैं, तो अलग-अलग स्ट्रक्चर के डेटा को हैंडल करने के लिए अलग-अलग आपको क्लास की ज़रूरत होगी। और उसी में क्लास आप देख लीजिए कि कॉन्क्रीट इम्प्लीमेंटेशन में एरे लिस्ट भी है, लिस्ट का हिसाब किताब रख सकते हैं। हैश मैप, एरे लिस्ट क्या है, एक वेरिएबल लिस्ट है, उसमें कुछ लिस्ट को आप ऐड कर सकते हैं, कुछ हटा सकते हैं, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके अपने काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसी तरह <clears throat> हैश मैप है, हैश सेट है। हैश क्या है, डिक्शनरी आप जानते हैं, मतलब इसको किसी भी डेटा की हैंडलिंग के लिए, डेटा के सॉर्टिंग के लिए, सर्चिंग के लिए सबसे ज़्यादा इफेक्टिव मेथड है हैश टेबल। तो हैश टेबल में या हैश सेट की हम बात करें, हैश सेट का मतलब डुप्लीकेट को अलाउ नहीं करेंगे, हैश टेबल में तो आप रख सकते हैं। हैश मैपिंग की बात होती है, उसी तरह लिंक लिस्ट है, स्टैक है, ये सारे डेटा स्ट्रक्चर को प्रॉपर तरीके से हैंडल करने के लिए हमारे पास क्लास है जावा यूटीआईएल में, जिसका इस्तेमाल आप ज़रूरत पर कर सकते हैं। अब एक एक क्लास के विषय में डिटेल पढ़ा जा सकता है, लेकिन अभी आपके सिलेबस में उतना कुछ तो नहीं है, लेकिन ये आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि जावा यूटिलिटी पैकेज में क्या कौन-कौन से क्लास उपलब्ध है। दूसरा एब्स्ट्रैक्ट इम्प्लीमेंटेशन, जिसमें abstract collection, abstract list, abstract map, abstract set and dictionary, तो ये सारे कुछ है ये जिस पर आप काम कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एब्स्ट्रैक्ट होगा, इसको ज़रा सा थोड़ी सी गड़बड़ी है, उसको आप सुधार लेंगे। यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट लिस्ट होगा, टी आप जोड़ लेंगे, यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट सेट होगा, यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट मैप होगा। तो इस तरह से <clears throat> abstract इम्प्लीमेंटेशन की बात हम कर रहे हैं। इसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर क्लासेज है, कलेक्शन है, एरेज है। एरेज और कलेक्शन डेटा के डिफरेंट टाइप के डेटा को स्टोर करना है तो उनका एक प्रॉपर कलेक्शन बनाएंगे। कलेक्शन में हम सॉर्टिंग की बात करेंगे, सर्चिंग की बात होंगे। तो सॉर्टिंग, सर्चिंग जहाँ भी डेटाबेस को हैंडल करने की बात होगी, एडवांस Java Programming में आप जाएंगे तो निश्चित रूप से हम क्या करते हैं, डेटाबेस को हैंडल करते हैं अपने प्रोग्रामिंग के द्वारा। तो उसमें हमको इस तरह के कलेक्शन या एरे क्लास की ज़रूरत पड़ेगी जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद डेट And its supporting calendar and time classes. Date and its supporting calendar कहने का मतलब है कि देखिए जावा में जब प्रोग्रामिंग डेटाबेस हैंडल करने की बात आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन करें कि हमको डेटा सिक्योरिटी, डेटा की ऑडिटिंग करनी है। ऑडिटिंग मतलब किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में जो भी डेटा है तो हम क्या करते हैं, ऑथेंटिकेट करते हैं किसी खास पर्सन को, किसी खास फाइल को एक्सेस करने के लिए एक्सेस राइट हम प्रोवाइड करते हैं, पासवर्ड सिक्योरिटी लगाते हैं। उसके बाद भी हम चाहते हैं कि कोई पार्टिकुलर पर्सन किसी फाइल पर क्या-क्या काम करता है, किस समय लॉगिन करता है, किस समय लॉग आउट करता है। अगर कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग की ज़रूरत है और रिकॉर्ड रखने की बात है तो उसके लिए हमको date and time supporting collection, calendar and time classes की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरह के क्लास बड़े सपोर्टिव होते हैं एडवांस प्रोग्रामिंग में, जहाँ पर आप प्रोग्राम का रिकॉर्ड वगैरह रखना चाहें तो ऑर्गेनाइजेशन में सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाएगा। Local and supporting resource bundle classes, अब देखिए ये क्या कहता है, local and supporting resource. Java international language है, इंटरनेशनल लैंग्वेज है, लेकिन अलग-अलग फील्ड में इस्तेमाल किए जाते हैं। जावा के प्रोग्राम अगर इंडिया में इस्तेमाल किए जाएंगे तो हम यहाँ पर अगर करेंसी की बात करें तो करेंसी हम डॉलर में तो इस्तेमाल नहीं करते हैं, डॉलर पाउंड का सहयोग नहीं लेंगे, हम इंडियन रुपीज़ की बात करेंगे। तो इंडियन रुपीज़ के लोकल लेवल पर उसको सेट कर लेना, अलग-अलग डिफरेंट रीजनल लैंग्वेज का सपोर्ट हमें चाहिए, डिफरेंट प्लानिंग चाहिए, डिफरेंट छोटे-छोटे लोकल लेवल पर ऑर्गेनाइजेशन के अपने रिक्वायरमेंट हैं, उनके आधार पर रिसोर्स के बंडल को तैयार किया जाता है। तो ये ऑलरेडी एक स्केलेटन दिया हुआ है, उसमें आप जब चाहें, आप जैसे करेंसी का ग्रुप है उसमें आप अपने कंट्री का करेंसी ऐड कर दें, अब उसका इस्तेमाल आप अपने प्रोग्राम में कर सकते हैं, लगातार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पूरे ग्लोबल करेंसी के लिस्ट हो, डेट टाइम फॉर्मेट की बात हो, तो ये सब वो इम्पोर्टेंट वर्क हैं जो हर प्रोग्राम की ज़रूरत है। तो उसके लिए बार-बार प्रोग्राम करके क्लास बना करके डिफाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जावा यूटिलिटी प्रोग्राम का पैकेज का इस्तेमाल करें और उसको सीधे-सीधे तौर पर एक्सेस कर सकते हैं। इसके बाद bit set classes, bit set classes मतलब bit wise operation. Bit wise operation तो ऐसे सारे प्रोग्राम में उपलब्ध होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बिट सेट में एक लिमिट दिया जाता है कि आप 32 बिट प्रोसेस कर सकते हैं, 64 बिट प्रोसेस कर सकते हैं। यहाँ पर bit set classes limitless data processing का कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है आपको। अलग-अलग बिट सेट जैसे और ऑपरेशन करना है तो और ऑपरेशन हम कैसे करेंगे, इसको अगर और ऑपरेशन करेंगे तो वन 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 होगा। अगर हमारा ये ऑपरेशन एंड हो जाए तो एंड में क्या होगा रिजल्ट आप खुद ही सोच सकते हैं, one and zero zero, one and zero zero, one and zero zero, one one and one one. अब ये जो लिमिट होता था एक निश्चित लिमिट का, बिटसेट क्लासेज उसको फ्री करता है। आप जितना लंबा चौड़ा डेटा चाहे, बिट बाय बिट ऑपरेशन, चाहे लॉजिकल ऑपरेशन की बात हो, मतलब एंड और एक्सॉर की बात हो, फर्स्ट सेकेंड कॉम्प्लीमेंटेशन की बात हो, वो सारे ऑपरेशन परफॉर्म किए जा सकते हैं बिटसेट क्लास के द्वारा। इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होगा। तो ये एक्चुअली देखिए, यूजर जो प्रोग्राम बनाता है, जो अपना क्लास डिफाइन करता है, वो आप कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारा हर प्रोग्राम में एक कॉमन फीचर होता है जिसके लिए ऑलरेडी यूटिलिटी प्रोग्राम में डिफरेंट क्लासेज उपलब्ध हैं, उस क्लास का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप करते भी हैं प्रोग्राम में। आप इस पैकेज को इंपोर्ट करते हैं, इसके बाद इसके क्लास को यूज किया जा सकता है और क्लास में ज़रूरत पड़ने पर अपने आधार पर हम मॉडिफिकेशन भी करते हैं। इसीलिए इसको बोलते हैं अब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप क्लासेस। मतलब ये एब्स्ट्रैक्ट है, इसमें और कुछ ऐड भी कर सकते हैं, जोड़ भी सकते हैं। तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे और जनरली इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो इन पर डिटेल आप देख सकते हैं, लिख सकते हैं, बना सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कशन करेंगे ये जो इंटरफेस है जावा यूटिलिटी पैकेज के अंदर, उनका क्या काम है, वो क्या-क्या करते हैं। तो दो तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं इंटरफेस को एक्सप्लेन करने के लिए। क्लास, तो क्लास के विषय में तो ये जो मोस्ट कॉमन टर्म है जो आपको पढ़ने हैं आपके बुक में, उसको आप देख लेंगे, समझ लेंगे और उसके बाद इंटरफेस पर डिस्कशन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।